धनबाद से करीबन 25 किलोमीटर दूर पूर्वी टुंडी प्रखंड क्षेत्र के लटानी पंचायत के mohalitand के गर्म कुंड का सौंदर्यकरण कुछ साल पहले ही हुआ था, लेकिन अब इसकी स्थिति बेहाल हो चुकी है। इसका जायजा लिया संवाददाता गोवर्धन ने।
देख रहे हैं TV45 और मैं हूं गोवर्धन। आज हम धनबाद ज़िले के पूर्वी टुंडी प्रखंड क्षेत्र के लाटानी पंचायत मोहली मोहलितांड में उपस्थित हूं, जहां पे एक बहुत ही अद्भुत और चमत्कारी जगह पे खड़ा हूं। ये है आपका गर्म कुंड। यहाँ पे किस प्रकार का रिसाव होता है वो चीज़ हम मैं आपको दिखाने का प्रयास करूंगा। ये जो आप बुलबुले देख रहे हैं, ये जो बुलबुले हैं ये इस गर्म कुंड की पानी का स्राव है, जो कि ये बिल्कुल प्राकृतिक है। और आप जो इस इस जगह पे पानी भरा हुआ देख रहे हैं, बस इसी का पानी का रिसाव है जिससे ये तालाब का निर्माण हुआ था। यहाँ पे क्या चीज़ का ज़रूरत है और लोगों में क्या इसके लिए सोच है, इसका इतिहास क्या रहा है, उसको हम आप तक पहुंचाने का प्रयास करेंगे। यही TV45 का पहल रहा है हर खबर आप तक पहुंचाने का। आप
लोग यहाँ सौ साल से पहले बहुत सा यहाँ गर्म कुंड था और गर्म कुंड के नाम से ही हम लोग जानते हैं। और बुज़ुर्ग लोग भी यही हम लोग को बता रहा था कि यहाँ से गर्म पानी निकलता है और अभी तक हम लोग देखते आ गए हैं और देखते देखते ही ये दल बल के साथ हम लोग बहुत यहाँ सैकड़ों लोग से अधिक हम लोग यहाँ स्नान कर रहे हैं। और ये हम लोग का हम लोग का यही सोचना है कि ये जैसे साफ़ सफ़ाई होने के प्रयास रखें।
लोग के एक आप लोग के लिए स्रोत भी है, जैसे इससे आप लोग क्या क्या करते हैं इस कुंड से?
स्रोत भी है। इस कुंड से हम लोग बहुत सा ऐसे खेती उती का समय आता है तो खेती उती सब्ज़ी उब्जी पटाते हैं और नहान नहाने में थोड़ा हम लोग को अच्छा भी लगता है और इस पानी सूखने वाला नहीं है।
अच्छा, एक तो अच्छी तरह से अगर सरकार पहल करती है तो समझ रहे हैं कि पानी का जो किल्लत है उससे यहाँ के ग्रामीणों को कितना फ़ायदा हो सकता है। आगे और हमारे साथ बने रहिए, हम और आगे दिखाने का प्रयास करेंगे। हमारा प्रयास TV45 का प्रयास रहा है कि हर एक खबर आप तक पहुंचाने का।